दोस्तों, अगर आप भी अपने चैनल पे शॉर्ट वीडियोस upload करते हैं, अगर आपका भी चैनल शॉर्ट वीडियोस का है और आपके शॉर्ट वीडियोस Viral नहीं होते, उन पे व्यूज़ नहीं आते हैं, तो निश्चिंत रहें, आज का ये वीडियो आपके लिए होने वाला है, क्योंकि आज मैं आपको कुछ ऐसे तरीके बताने वाला हूं जिनके माध्यम से आपके शॉर्ट वीडियोस पे 100% ज़्यादा से ज़्यादा व्यूज़ आने वाले हैं। जितने भी व्यूज़ इस समय आ रहे हैं उससे दोगुना व्यूज़ आने वाले हैं, क्योंकि आज मैं आपको शॉर्ट वीडियोस को upload करने का सही तरीका बताने वाला हूं दोस्तों, क्योंकि हर एक चीज़ का एक तरीका होता है दोस्तों। तो किस तरीके से शॉर्ट वीडियोस को upload करना चाहिए जिससे कि आपका जो short video है वो शॉर्ट फीड में आ जाए। अगर एक बार आपका जो short video है वो शॉर्ट फीड में आ जाता है तो 100% आपका जो वीडियो है वो वहीं से Viral हो जाता है। बहुत ही ज़रूरी चीज़ें बताने वाला हूं दोस्तों इस वीडियो में कि आपको क्या-क्या करना चाहिए जब आप वीडियो upload करते हैं, तो आपको कौन-कौन से स्टेप्स फॉलो करने चाहिए जिससे कि आपका जो वीडियो है वो 100% Viral हो सके। तो चलिए मैं आपको बताता हूं कि short video को YouTube पे सही तरीके से upload कैसे करना चाहिए। उसके बाद मैं आपको कुछ ऐसे स्टेप्स बताने वाला हूं दोस्तों, अगर वो स्टेप्स आप फॉलो कर लेते हैं ना तो आपके वीडियो पे हंड्रेड परसेंट, हंड्रेड परसेंट आपके वीडियो पे अच्छे खासे व्यूज आने वाले हैं और आपका जो वीडियो है वो यूं ही Viral हो जाने वाला है। तो सबसे पहले आपको YouTube एप्लीकेशन ओपन कर लेना है, because YouTube application के जरिए ही हम Shorts को upload करने वाले हैं। आप साइड में देख सकते हैं स्क्रीन रिकॉर्डिंग ऑन है, आपको Shorts का ऑप्शन दिख रहा होगा। तो यहाँ से अगर कोई भी पर्सन शॉर्ट वीडियोस को देखता है तो ये जो ऑप्शन होता है वो ब्राउज फीचर होता है। तो आपके वीडियोस पे अगर यहाँ से व्यूज आते हैं तो वो ब्राउज फीचर कहलाता है। नीचे देख सकते हैं आपको एक Shorts का ऑप्शन नजर आ रहा होगा प्लस आइकॉन के साइड में। अगर कोई भी पर्सन यहाँ पे क्लिक करके आपके वीडियोस को देखता है, आपके वीडियो को स्क्रॉल करते हुए देखता है ना, तो ये ऑप्शन आपका शॉर्ट फीड का होता है। आपके वीडियो पे शॉर्ट फीड से यहाँ से व्यूज़ आने वाले हैं। शॉर्ट वीडियोस पे हर जगह से व्यूज़ आते हैं दोस्तों, शॉर्ट फीड से, ब्राउज फीचर से, रिकमेंडेशन से आपका जो short video है वो हर जगह से Viral होता है। तो सबसे पहले आपको प्लस आइकॉन पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको क्रिएट अ शॉर्ट का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। तो सिंपल तरीके से आपको क्रिएट अ शॉर्ट पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप साइड में देख सकते हैं नीचे मैंने टिक कर दिया है। यहाँ से आप अपना short video सेलेक्ट कर सकते हैं गैलरी से। तो चलिए यहाँ से मैं अपना short video गैलरी से सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। तो देख सकते हैं यहाँ से मैंने अपना जो short video है वो सेलेक्ट कर लिया है। आप अपना वीडियो सेलेक्ट कर सकते हैं। सेलेक्ट करने के बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है। डन पे क्लिक करने के बाद इतना काम करने के बाद दोस्तों यहाँ पे ध्यान से देखना है, मैं बहुत ही ज़रूरी चीज़ आपको बताने वाला हूँ। यहाँ पे आप सामने देख सकते हैं आपको पेंसिल का ऑप्शन नज़र आ रहा होगा। यहाँ से आप थंबनेल को चेंज कर सकते हैं। आप अपने शॉर्ट वीडियोस पे थंबनेल लगा सकते हैं, अट्रैक्टिव थंबनेल को यूज़ कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे लोग सबसे बड़ी गलती कर देते हैं कि यहाँ पे Shorts को डायरेक्ट upload कर देते हैं। ओके, यहाँ पे डायरेक्ट upload नहीं करना है, because Y T studio से थंबनेल को आप बिल्कुल भी चेंज नहीं कर सकते हैं। आप जो थंबनेल चेंज करेंगे, शॉर्ट वीडियोस का जो थंबनेल चेंज होता है ना, वो सिर्फ YouTube एप्लीकेशन से ही होता है। तो लोग यहाँ पे सबसे बड़ी गलती कर देते हैं कि वीडियो को डायरेक्ट upload कर देते हैं और वाई टी स्टूडियो ओपन करके देखते हैं, वहाँ पे थंबनेल चेंज नहीं हो पाता है। थंबनेल चेंज करने के लिए सबसे पहले आपको पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद मैंने टिक कर दिया आपकी सहायता के लिए पेंसिल के आइकॉन पे। तो पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करने के बाद आप सबसे नीचे देख सकते हैं आपकी वीडियो के सारे फ्रेम आपको नज़र आ रहे होंगे, तो आप कोई भी एक फ्रेम सेलेक्ट कर सकते हैं, उसका थंबनेल बना सकते हैं। नीचे आप देख सकते हैं काफ़ी सारे फ्रेम हैं, जो भी आपकी वीडियो का सबसे अच्छा फ्रेम है उसको आप एज अ थंबनेल यूज़ कर सकते हैं। शॉर्ट वीडियोस में थंबनेल का सबसे बड़ा रोल होता है दोस्तों। ये जो आपने थंबनेल अभी लगाया हुआ है, ये थंबनेल आपका अब हर जगह दिखने वाला है। आप इसको शॉर्ट फीड में चेक कर सकते हैं, रिकमेंडेशन में चेक कर सकते हैं या फिर ब्राउज फीचर में चेक कर सकते हैं। आपका यही थंबनेल हर जगह दिखने वाला है। अब यहाँ पे मैं आपको एक ट्रिक बताने वाला हूँ दोस्तों, अगर वो ट्रिक को आप फॉलो कर लेते हैं ना तो आपके शॉर्ट वीडियोस पे 100% व्यूज़ आने वाले हैं, 100% आपका जो शॉर्ट वीडियो है वो Viral होने वाला है। तो इसको मैं एक एग्जाम्पल के साथ आपको समझा दे रहा हूँ। सबसे पहले मैं YouTube एप्लीकेशन ओपन कर ले रहा हूँ। ओपन करने के बाद तो देख सकते हैं मैंने यहाँ पे YouTube एप्लीकेशन ओपन कर लिया है। यहाँ पे सामने आपको बहुत सारे शॉर्ट वीडियोस नज़र आ रहे होंगे। इस पर्टिकुलर short video पे मैंने क्लिक कर दिया है। इस वीडियो को आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देख लीजिए, इसके थंबनेल को आप बहुत ज़्यादा ध्यान से देखिए दोस्तों। इस थंबनेल में ही कुछ ऐसी ट्रिक लगाई गई है, अगर आप इस ट्रिक को फॉलो कर लेते हैं, अगर आप इस ट्रिक को सीख जाते हैं ना, तो आपके वीडियोस पे मिलियंस में व्यूज़ आने वाले हैं। आपका जो वीडियो है वो बहुत जल्दी Viral होने वाला है। दोस्तों आप इस थंबनेल को ध्यान से देख सकते हैं। अगर मैं इस वीडियो को प्ले करके दिखाऊंगा ना तो आपको जो थंबनेल दिख रहा है इस वीडियो का, एक्चुअली में ये जो थंबनेल है इस वीडियो से लिया ही नहीं गया है। इस वीडियो में ऐसा कोई भी फ्रेम नहीं है जो आपको इस थंबनेल में दिख रहा है। ये जो फोटो अलग से ऐड की गई है इस वीडियो में, इस पर्सन ने इस वीडियो में इस फोटो को अलग से ऐड करके लगाया है, अलग से एडिटिंग करके लगाया हुआ है, ताकि उसका जो थंबनेल है वो बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव दिख सके, ताकि ऐसे थंबनेल पे लोग क्लिक करने पे मजबूर हो जाएं। तो सबसे पहले मैं आपको इस वीडियो को प्ले करके दिखा दे रहा हूं ताकि आप समझ सकें कि ये जो थंबनेल है, इस थंबनेल में ऐसा कोई भी मोमेंट नहीं है जो आपको इस थंबनेल में नजर आ रहा है। बस एक सेकंड के लिए ये जो आपको फोटो दिख रही है वो वीडियो एडिटिंग के दौरान इस फोटो को ऐड किया गया है कहीं पे भी एक सेकंड के लिए, ताकि उस पर्टिकुलर फ्रेम का थंबनेल बनाया जा सके दोस्तों। तो ये जो फोटो है इस वीडियो में अलग से लगाई गई है। तो जब भी आप वीडियो एडिटिंग करें तो वीडियो एडिटिंग करते समय कहीं पे भी एक सेकंड के लिए कोई ऐसी फोटो, कोई ऐसी पिक्चर जो दिखने में अट्रैक्टिव हो, कुछ अलग हो, ऐसा कुछ लगा सकते हैं अपनी वीडियो में और उस पर्टिकुलर फ्रेम का बाद में थंबनेल बना सकते हैं, जिससे कि आपकी वीडियोस पे अच्छे खासे व्यूज आ सकें। जो भी उस थंबनेल को देखे तो उस थंबनेल पे क्लिक करने पे मजबूर हो जाए और आपके वीडियोस पे अच्छे खासे व्यूज आ सकें और जल्दी से जल्दी आपकी जो वीडियो है वो Viral हो सके। एग्जाम्पल के लिए मैं आपको समझा दे रहा हूँ कि मैंने भी अपने वीडियो में कुछ ऐसा मूवमेंट, कुछ ऐसी फोटो ऐड की है थंबनेल के लिए। तो चलिए मैं दोबारा से पेंसिल के आइकॉन पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद मैं यहाँ से पर्टिकुलर फ्रेम सेलेक्ट कर ले रहा हूँ। देख सकते हैं मैंने सेलेक्ट कर लिया है। ये मैंने फोटो जो है लास्ट में वीडियो को ऐड की है ताकि इस पर्टिकुलर फ्रेम का मैं थंबनेल बना सकूं। तो देख सकते हैं मैंने आपको लाइव प्रूफ करके दिखा दिया है। ये जो फोटो है ये वीडियो के लास्ट में मैंने ऐड की है, अभी मैंने इसको थंबनेल बनाया हुआ है। उसके बाद आपको डन पे क्लिक कर देना है। तो ये जो थंबनेल आपका बनकर तैयार हो चुका है। इतना काम करने के बाद आपको अपना short video का टाइटल लिखना है। टाइटल जितना छोटा हो सके वही आपको लिखना है ताकि आपके उस पर्टिकुलर टाइटल से कुछ अच्छा सा सस्पेंस क्रिएट हो सके। अगर आप लंबी लाइन में कुछ बड़ा सा टाइटल लिख देंगे ना तो उससे कोई सस्पेंस नहीं बनता है और जो भी देखने वाला होगा तो वो वीडियो को ऐसे ही स्किप करके चला जाता है। तो आपको अपनी वीडियो में सस्पेंस क्रिएट करने के लिए पहले तो थंबनेल आपको लगाना है, दूसरा जो टाइटल है वो आपको शॉर्ट लिखना है, छोटा लिखना है। इतना काम करने के बाद टाइटल के नीचे आपको कुछ हैशटैग्स लगाने हैं जो कि ट्रेंडिंग हैशटैग्स हैं, वो आपको लगाने हैं। बहुत सारे लोग यहाँ पे भी गलती कर देते हैं कि टाइटल लिखने के बाद वो अपने वीडियो को डायरेक्ट पोस्ट कर देते हैं, जिससे कि उनके वीडियोस पे अच्छे खासे व्यूज़ नहीं आ पाते हैं दोस्तों। तो ये गलती आपको नहीं करनी है, आपको यहाँ पे ट्रेंडिंग हैशटैग्स को यूज़ करना है जिससे कि आपका जो वीडियो है वो जल्दी से जल्दी Viral हो सके। बाकी आप अपने वीडियो से रिलेटेड कुछ ट्रेंडिंग हैशटैग्स लगा सकते हैं। अगर आप ट्रेंडिंग हैशटैग्स जानना चाहते हैं, क्योंकि YouTube Shorts के लिए कुछ ट्रेंडिंग हैशटैग्स होते हैं जो हमेशा काम करते हैं, तो इसके लिए मैंने सारे के सारे हैशटैग्स को अपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है। अगर आप उन हैशटैग्स को अपने वीडियो में यूज़ करेंगे ना, अपने short video में उन हैशटैग्स को लगाएंगे, तो डेफिनेटली आपका जो वीडियो है वो जल्दी से जल्दी Viral होगा। इतना काम करने के बाद जब भी आप अपने short video को upload करते हैं तो upload करते वक्त आपको एक चीज़ बहुत ज़्यादा ध्यान में रखनी है कि आपको अपना जो वीडियो है वो अनलिस्टेड करके ही पोस्ट करना है। जब भी आप अपने वीडियो को अनलिस्टेड में रख के पोस्ट करेंगे ना, तो YouTube आपके वीडियो को पहले अच्छी तरीके से चेक करेगा, जांचेगा कि आपका जो वीडियो है वो किससे रिलेटेड है, उस वीडियो का टॉपिक क्या है और आपके वीडियोस में किस तरीके के हैशटैग्स लगे हैं और आपके वीडियो को कहाँ पे रिकमेंड करना चाहिए, कहाँ पे नहीं रिकमेंड करना चाहिए। ये सारी चीज़ें सबसे पहले YouTube आपके वीडियो में चेक करेगा, उसके बाद ही आपको वीडियो पब्लिश करना चाहिए। इतना काम करने के बाद आप देख सकते हैं नीचे आपको एक ऑप्शन नजर आ रहा होगा सेलेक्ट ऑडियंस। ओके, तो यहाँ पे आपको दो ऑप्शन नजर आ रहे होंगे, आप चेक कर सकते हैं, yes it's made for kids और दूसरा not it's not made for kids. Okay, अगर आपका कंटेंट जो है वो बच्चों के लिए है, आपने जो भी वीडियो बनाया हुआ है वो बच्चों के लिए बनाया हुआ है, तो पहला ऑप्शन आप सेलेक्ट कर सकते हैं yes it's made for kids. और अगर आपका जो कंटेंट है वो बच्चों के लिए नहीं है तो दूसरा ऑप्शन आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं no it's not made for kids. Okay, तो यहाँ पे मेरा जो कंटेंट है वो बच्चों के लिए नहीं है, तो यहाँ पे मैं दूसरा ऑप्शन सेलेक्ट कर ले रहा हूँ not it's not made for kids. इतना काम करने के बाद आपको अपना वीडियो यहाँ पे upload कर देना है। इतना काम करने के बाद आपको अपना वाई टी स्टूडियो ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको जो पेंसिल का ऑप्शन नजर आ रहा है तो आपको पेंसिल के ऑप्शन पे क्लिक कर देना है। तो देख सकते हैं जो आपने टाइटल के नीचे हैशटैग्स लगाए हैं वो सारे हैशटैग्स को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद आपको अपनी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल देना है। तो इसी तरीके से आपको अपने वीडियो के टाइटल में और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रेंडिंग हैशटैग्स को रखना है। ओके, इतना काम करने के बाद आप नीचे देख सकते हैं टैग का ऑप्शन आपको नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि टैग में बहुत सारे टैग डाल देते हैं, तो यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं करना है, because आपका जो वीडियो है वो short video है, तो short video से रिलेटेड आपको ज़्यादा टैग्स यहाँ पे डालने की ज़रूरत नहीं है। आपको बस एक दो टैग्स डाल देना है। उसके बाद नीचे देख सकते हैं आपको एक ऑप्शन नज़र आ रहा होगा यहाँ पे कैटेगरी का। ओके, तो कैटेगरी में ऑलरेडी आपके चैनल की कैटेगरी तो आपने सेलेक्ट कर ही रखी है, फिर भी जब भी आप अपना वीडियो पब्लिश करें तो पब्लिश करते समय यहाँ पे आप कैटेगरी में वीडियो की क्या कैटेगरी है वो आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। ओके, इतना काम करने के बाद आपको वापस आ जाना है। वापस आने के बाद यहाँ पे आपको जो वीडियो आपने अनलिस्टेड करके पोस्ट किया हुआ था ना, अब यहाँ पे आपको उस वीडियो को पब्लिश कर देना है। ओके, इतना काम करने के बाद जब आपकी वीडियो का सारा काम यहाँ पे हो जाए, सब कुछ आप कर दें, उसके बाद आपको अपना जो वीडियो है वो यहाँ पे पब्लिश कर देना है। ओके, तो देख सकते हैं ये जो वीडियो है वो मेरा पब्लिश हो चुका है। ओके, तो इस तरीके से इन सारी ट्रिक्स को अपनाकर, इन सारे स्टेप्स को अपनाकर आप अपने वीडियोस को 100% Viral करा सकते हैं दोस्तों। तो ये जो मैंने ट्रिक्स आपको बताई है, डेफिनेटली एक बार आप इस ट्रिक्स को, इस स्टेप्स को आप फॉलो करके देख लीजिए। डेफिनेटली ये सारी चीज़ें आपके काम आएंगी और आपका जो वीडियो है वो जल्दी से जल्दी Viral होगा और आपका भी जो short video का चैनल है जल्दी से जल्दी ग्रो हो जाएगा। तो वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।